Hey guys, welcome back to my channel Edu Mathhs. और इस वीडियो में हम क्लास सिक्स का chapter 3 which is playing with numbers उसकी एक्सरसाइज 3.2 के क्वेश्चंस कंटिन्यू करने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर 6 तक हम ऑलरेडी कर चुके हैं। अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो आप जाके देख सकते हैं। मैं प्लेलिस्ट का डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगी, आप वहां पे क्लिक करेंगे तो आपके पास सारे क्वेश्चंस आ जाएंगे विद इंट्रोडक्शन की वीडियो। उससे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वो जो नीचे रेड बटन है आप उसको क्लिक कर दीजिए, बिकॉज यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए मैथमेटिक्स का हर एक क्वेश्चन का सोल्यूशन मिलेगा। क्लास सिक्स से कोई भी स्टैंडर्ड हो, आप सिक्स से लेके किसी भी क्लास के हो, आप कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं और आपको उसका जवाब मिल जाएगा। और साथ ही साथ NCERT और एक्स्ट्रा क्वेश्चंस तो साथ में हमारे continuously chapter wise question wise सब कुछ हमारा सिलेबस चल ही रहा है। सो, उससे उसी के लिए आप सब्सक्राइब कर दीजिए और जो इंपॉर्टेंट अपडेट्स आती रहती हैं फ्रॉम सीबीएसई वो भी इस चैनल पे अपडेट होती रहेंगी। सो, सब्सक्राइब करना मत भूलना और नोटिफिकेशन बेल को क्लिक कर देना ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। So question number 7 says give 3 pairs of prime numbers. Prime numbers कौन से होते हैं? जो अपने टेबल में आते हैं या फिर 1 के टेबल में आते हैं, ठीक है। Whose difference is 2। हमें तीन ऐसे नंबर्स के पेयर को ढूंढना है जिनका जो पहली चीज तो दोनों नंबर प्राइम होने चाहिए। पेयर का मतलब दो नंबर, दो नंबर दोनों ही प्राइम होने चाहिए और दोनों के बीच में कितना डिफरेंस होना चाहिए, 2 का। तो कैसे करेंगे? आप एक काम कीजिए, इस क्वेश्चन को करने का सिंपल तरीका है, पहले प्राइम नंबर्स को लिख लीजिए। देखिए 2 भी प्राइम नंबर है, 3 भी प्राइम नंबर है, क्योंकि 2 एक तो अपने टेबल में आता है, ये 1 के टेबल में आता है, 2 और किसी के टेबल में नहीं आता। 3 भी अपने टेबल में आता है और 1 के टेबल में आता है और किसी में नहीं आता। Let's talk about 4, but 4 जो है अपने टेबल में भी आता है, 2 के टेबल में भी आता है, 1 के टेबल में भी आता है, तो ये प्राइम नंबर नहीं हुआ। Now let's come to 5। 5 की अगर बात करते हैं तो 5 अपने टेबल में आता है या फिर 1 के टेबल में और किसी के टेबल में नहीं आता। 6 की बात करें तो 6 2 के टेबल में भी आता है, 3 में भी आता है, 1 में भी आता है और 6 में भी आता है, तो ये भी प्राइम नंबर नहीं हुआ। 7, 7 है प्राइम नंबर क्योंकि 7 सिर्फ अपने टेबल में आता है। फिर बात करते हैं 8 की, तो 8 जो है वो 2 के टेबल में भी आएगा, 4 के टेबल में भी आएगा, 8 के टेबल में भी आता है और 1 के टेबल में भी, तो 8 भी प्राइम नंबर नहीं हुआ। 9, 9 भी प्राइम नंबर नहीं है क्योंकि वो भी 3 के टेबल में आता है, फिर वो 9 के टेबल में आता है। 10, 10 भी नहीं है। 11, 11 प्राइम नंबर है क्योंकि 11 सिर्फ अपने टेबल में आता है, ठीक है, या 1 के टेबल में। 12 प्राइम नंबर नहीं है क्योंकि वो 2 के टेबल में भी आता है, 3 में भी आता है, 4 में भी आता है, 6 में भी आता है और 12 में भी आता है। 13 की बात करें, 13 सिर्फ अपने टेबल में आता है तो 13 हो गया प्राइम नंबर। 14, 15, ये सब चीज़ें। अब इनमें से देखो हमने इतने नंबर लिख लिए हैं, अब इनमें से हमें ढूंढने हैं ऐसे दो नंबर जिनके बीच का डिफरेंस टू हो। देखो अगर मैं टू और थ्री को लेती हूँ तो थ्री में से अगर मैं टू माइनस करती हूँ तो वो तो वन आता है, दो, टू तो डिफरेंस नहीं है, है ना, तो ये तो नहीं हो सकते। अब मैं एक काम करती हूँ, थ्री और फाइव ले लेती हूँ, तो मैं फाइव में से अगर थ्री को माइनस करती हूँ तो आंसर आ गया टू। दैट मीन्स कि एक पेयर कौन सा हो गया, three and five. Three and five दो ऐसे नंबर हैं जो दोनों ही प्राइम नंबर भी हैं और जिनके बीच का डिफरेंस है टू। क्लियर हुआ? फिर उसके आगे चलते हैं, थ्री और फाइव देख लिया, आप देखते हैं फाइव और सेवन। सेवन में से फाइव माइनस करके देखते हो तो भी हमारा टू आ रहा है। तो थ्री एंड फाइव के बाद कौन सा पेयर ले सकते हैं हम, five and seven. Five and seven भी दो ऐसे नंबर हैं जो दोनों ही प्राइम नंबर हैं और इन दोनों के बीच का कितना गैप है, टू नंबर्स का गैप है। ठीक है, उसके बाद देखो सेवन और इलेवन, लेकिन सेवन इलेवन में से सेवन माइनस करोगे तो वो तो टू से काफी ज्यादा आएगा। ठीक है, तो एक काम करते हैं, इलेवन और थर्टीन लेके देखते हैं। थर्टीन में से जब आप इलेवन को माइनस करेंगे you will get two. That means कि जो तीसरा पेयर आएगा वो क्या होगा हमारा, eleven and thirteen. That means eleven and thirteen दो ऐसे नंबर हैं जिनका दोनों ही प्राइम नंबर हैं और जिनका डिफरेंस, जिन दोनों के बीच में गैप कितना है, दो डिजिट का गैप है। सो ये क्वेश्चन आपको समझ आ गया होगा। Now let's move to next question. So next question, question number eight is which of the following numbers are prime. हमें चार नंबर दिए हुए हैं और इसमें से हमें बताना है कौन सा नंबर प्राइम है और कौन सा नहीं। तो हम स्टार्ट करते हैं पहले नंबर से, ट्वेंटी थ्री। तो ट्वेंटी थ्री के फैक्टर्स क्या होते हैं, ट्वेंटी थ्री इंटू वन यही होते हैं। फैक्टर्स क्या क्या हुए, एक तो खुद ट्वेंटी थ्री और एक हुआ वन। तो जो टेबल, जो नंबर अपने टेबल में आता है या वन के टेबल में आता है तो वो एक प्राइम नंबर होता है। Hence twenty three is a prime number, क्योंकि ट्वेंटी थ्री देखिए किसी और टेबल में नहीं आता, टू के टेबल में भी नहीं आता, थ्री में भी नहीं आता, आप डिवाइड करके देखिएगा फोर में भी नहीं आता, फाइव में भी नहीं आता, तो ये ट्वेंटी थ्री जो है वो एक प्राइम नंबर है। फिफ्टी वन की अगर हम बात करते हैं, टू से डिवाइड करके देखो डिवाइड नहीं होगा। फिर एक काम करते हैं, हम इसको थ्री से डिवाइड करके देखते हैं, थ्री वन ज़ा थ्री, ट्वेंटी वन, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन। अब देखो फिफ्टी वन जो है वो है सेवनटीन मल्टीप्लाई बाय थ्री, सेवनटीन थ्री ज़ा फिफ्टी वन। तो इसके फैक्टर्स क्या हुए, एक तो सेवनटीन हो गया, एक थ्री हो गया और एक वन हो गया। दैट मीन्स इसके कितने फैक्टर्स हैं, फैक्टर्स देखो क्या क्या हुए, थर्टी, फिफ्टी वन जो है वो थ्री के टेबल में भी आता है, फिफ्टी वन खुद के टेबल में भी आता है, सेवनटीन के टेबल में भी आता है और वन के टेबल में भी आता है। Hence fifty one is not a prime number. ठीक है, नाउ नेक्स्ट पार्ट 37, 37 अगर आप डिवाइड करके देखेंगे तो 37 is equal to 37 into 1। Factors क्या हुए? 37 एंड 1, या तो खुद के टेबल में आएगा या 1 के टेबल में आएगा, तो ये क्या हुआ? प्राइम नंबर। तो 37 इज अ प्राइम नंबर। आप इसको बेशक डिवाइड करके देख लीजिएगा, जैसे कि अगर आपको समझ नहीं आता है प्राइम है या नहीं है तो आप इसको 2 से 3 से 4 से 5 से डिवाइड करके देख लीजिए। अगर वो किसी के टेबल में आ रहा है दैट मीन्स कि वो प्राइम नंबर नहीं है, और नहीं आ रहा तो वो प्राइम नंबर है। नाउ 26, 26 अगर आप देखेंगे तो वो 2 के टेबल में आता है, डिवाइड करके देखिएगा, और 13 के टेबल में भी आता है। ठीक है, तो फैक्टर्स क्या क्या हुए इसके? 2, 13, 26 और 1 तो है ही। That means 26 is not a prime number. इस तरीके से आप इन क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। So next question, question number 9 is write 7 consecutive composite numbers less than 100 so that there is no prime numbers between them. Question बहुत ध्यान से समझना है। सबसे पहले कॉन्जिक्यूटिव का मतलब क्या होता है? साथ साथ वाले, जैसे कि 4 5 6 7, ये साथ साथ आ रहे हैं, हमने बीच में कोई नंबर नहीं छोड़ा, तो ये है consecutive number. Composite number, composite number वो होते हैं जो प्राइम नहीं होते, ठीक है, दैट मीन्स जिनके दो से ज्यादा फैक्टर्स होते हैं। आपने पहले भी इसको पढ़ लिया होगा। तो हमें अब सात ऐसे सात सात वाले कंपोजिट नंबर देखने हैं जो 100 से कम हो। 7 कंपोजिट नंबर जो सात सात आते हो और 100 से कम हो और उनके बीच में कोई भी प्राइम नंबर ना हो। तो आप पूरी अगर काउंटिंग लिख के देखेंगे 1 से लेके 100 की, तो जब आप 7 नंबर एक साथ लेने चलेंगे तो कहीं ना कहीं प्राइम नंबर आ जाएगा। आपको जो भी 7 लगातार नंबर, जैसे कि जो मुझे याद है वो है हमारा 90 कंपोजिट नंबर है, 2 के टेबल में भी डिवाइड, 2 से भी डिवाइड होता है, 3 से भी डिवाइड होता है, 5 से भी डिवाइड होता है, 10 से भी होता है। 90 कंपोजिट नंबर है। 90 के बाद आता है 91, 91 भी कंपोजिट नंबर है, 3 के टेबल में भी आता है और 7 के टेबल में भी आता है। 92, 2 के टेबल में भी आता है, ठीक है, और 92 में भी और 1 में तो आता ही है। 93, 3 से भी डिवाइड होता है, ठीक है, कंपोजिट है। 94 2 से भी डिवाइड होगा और मे बी 4 से भी, 4 से नहीं होगा, 2 से डिवाइड होगा, ठीक है। 94, 1 2 3 4 5, 95 और 96। देखो 95 जो है वो 5 के टेबल में भी आएगा, दिखने से ही पता लग रहा है 5 आ रहा है लास्ट में, 5 के टेबल में भी आएगा और 95 खुद के टेबल में भी आ रहा है और 1 में भी आएगा। दो से ज़्यादा फैक्टर्स होते ही वो कंपोजिट नंबर बन जाता है। और 96 2 में भी आएगा, 3 से भी डिवाइड होगा, 96 से भी होगा, 1 से भी होगा। तो जिसके भी दो से ज़्यादा फैक्टर यानी कि 1 जो अपने टेबल में आता है और 1 के टेबल में आता है वो हुए प्राइम नंबर, और जो नंबर प्राइम नहीं है वो हुए कंपोजिट नंबर। तो आप देख सकते हैं इस इनमें से कुछ भी कोई भी नंबर प्राइम नंबर नहीं है। तो क्वेश्चन में पूछा था 7 ऐसे कॉन्जिक्यूटिव कंपोजिट नंबर, ये सारे कंपोजिट नंबर हैं। कॉन्जिक्यूटिव मतलब साथ साथ है, मैं यहाँ पे मतलब लिख देती हूँ। कॉन्जिक्यूटिव का मतलब होता है साथ साथ वाले नंबर, यानी कि जिनके बीच में, जैसे कॉन्जिक्यूटिव और ऑल्टरनेटिव, ऑल्टरनेटिव का मतलब होता है एक को छोड़ के एक, कॉन्जिक्यूटिव का साथ साथ वाले, और इनके बीच में कोई प्राइम नंबर नहीं आ रहा। तो ये क्वेश्चन हो गया यहीं पे सॉल्व। तो इसी तरीके से आपको ये सारे क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, बहुत इजी है। इससे पहले के क्वेश्चंस नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में मैं प्लेलिस्ट का जो लिंक है वो डाल दूंगी, आप उस पर क्लिक करेंगे तो सारी वीडियोस आ जाएंगी। और ऐसे ही और वीडियोस के लिए वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। Thank you.